जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है गवर्नमेंट जॉब्स एग्जाम में। तो फिर से हाजिर हूँ मैं नए वीडियो के साथ और इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ इंटेलिजेंस ब्यूरो द्वारा जो वैकेंसी रिलीज़ किया गया है नया, उसके रिगार्डिंग मैं आपको अपडेट देने वाला हूँ। तो देखिए, चार अलग अलग पोस्ट में वैकेंसी आई है। एक है security assistant, एक है मोटर ट्रांसपोर्ट और दूसरा दूसरा भाग है आपका मल्टीटास्किंग स्टाफ और एक जनरल। तो इसमें देख सकते हैं आप अलग अलग डिपार्टमेंट, मतलब अलग अलग जगह में अलग अलग वैकेंसीज है। अगरतला में आप देख सकते हो आपका ऐसे मतलब security assistant और मोटर ट्रांसपोर्ट में आपका छः वैकेंसी है। mts और जनरल में एक वैकेंसी है। अहमदाबाद में आपका ये security assistant और एमटी में आपका नौ वैकेंसी है। mts और जनरल में आपका चौदह वैकेंसी है। इस, इसी तरह आप जाके अगर आप पूरा इंडिया में अलग अलग जगह देख के देखने के बाद आपको पता चलेगा कि आपका टोटल security assistant और मोटर ट्रांसपोर्ट में आपका तीन सौ बासठ वेकेंट पोस्ट है और mts जनरल में आपका तीन सौ पंद्रह, ये टोटल करके होता है आपका छः सौ सतहत्तर। तो टोटल six hundred seventy seven post में वैकेंसी आई है, आईबी के द्वारा रिलीज़ किया गया है। उसी के रिगार्डिंग मैं आपको थोड़ा सा अभी डिटेल्स देने वाला हूँ, कैसे apply किया जाए, एलिजिबिलिटी क्या है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, एज क्या है, कितना होगा, वो उसके रिगार्डिंग मैं आपको कंप्लीट डिटेल्स देने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप देख सकते हो, जैसे कि मैंने कहा आपको security assistant और मोटर ट्रांसपोर्ट हुआ एक, और दूसरा हुआ mts और जनरल। तो ये आपकी ग्रुप सी के पोस्ट है, नॉन गैजेट नॉन मिनिस्ट्रियल का। ये security assistant motor transport में आपका twenty one thousand seven hundred से लेके sixty nine thousand one hundred तक, और mts और जनरल में आपका अठारह हज़ार से लेके fifty six thousand nine hundred तक। तो ये लेवल mts वाला लेवल वन है और security assistant वाला लेवल थ्री है, जो कि मैंने आपको पे स्केल के बारे में बताया अभी। अब एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बात करते हैं तो आपका mts और जनरल के लिए आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्लास टेन पास होने से हो जाएगा, वो किसी भी equivalent recognise board of education होने से हो जाएगा। और आपका एक, जैसे कि अब मैंने आपको कहा था कि आपका ये अलग-अलग जो स्टेट्स वगैरह अलग-अलग में आपका जो आया है वैकेंसी, तो उसी आप जिस स्टेट के हो उस स्टेट का आपको डोमाइसाइल डोमिसाइल सर्टिफिकेट चाहिए, या उनकी मतलब परमानेंट रेसिडेंट सर्टिफिकेट जो होता है वो वाला सर्टिफिकेट चाहिए आपको apply करने के लिए। ये था आपका उसके लिए mts और जनरल के लिए। अभी मैं आपको बताता हूँ security assistant और मोटर ट्रांसपोर्ट के लिए। इसमें क्या होना है, आपको वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना पड़ेगा मोटर कार्स के लिए, गवर्नमेंट के द्वारा जो दिया जाता है वही। और आपका नॉलेज होना पड़ेगा मोटर मैकेनिज्म में, मतलब आपका कुछ गाड़ी में कुछ दिक्कत है, कुछ प्रॉब्लम है तो आपको डिटेक्ट करना पड़ेगा, आपको पता लगाना पड़ेगा कि ये प्रॉब्लम कहाँ है, वैसे टाइप का होगा। और आपका एक मिनिमम एक साल का एक्सपीरियंस होना पड़ेगा ड्राइविंग लाइसेंस का, एक साल का एक्सपीरियंस चाहिए।
अभी एज लिमिट के बारे में बता दो आपका, ये security assistant और मोटर ट्रांसपोर्ट में आपका ट्वेंटी सेवन ईयर्स तक है और दूसरा आपका एटीन ईयर्स से लेकर ट्वेंटी फाइव ईयर्स तक, जो कि है M T S multitasking staff और जनरल में। अब जैसे एज लिमिट, एज रिलैक्सेशन वगैरह है, आप देख सकते हो पाँच साल S T O B C, S T S C के लिए और तीन साल ओ बी सी के लिए इस तरह। और upper age limit is relaxation for department, और जो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट है उनके लिए चालीस साल की एज तक है। तो ऐसे आप एक बार अपने से देख सकते हैं कि इसका क्या क्या है, अलग-अलग व्यक्ति को अलग-अलग आपका वो मिलता है, रिलैक्सेशन मिलता है, वो आप खुद से देख सकते हो। और ये नोट, ये तो number of vacancies is provisional and ये तो हर किसी में लिखा जाता है, ये नॉर्मली है। अभी मैं आपको दूसरा इंपॉर्टेंट दिखाता हूँ, आप एक बार खुद से ये डाउनलोड करके, मैं आपको ये पीडीएफ कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड करके देख सकते हो। मैं जो जो इंपॉर्टेंट है अभी मैं आपको उसके रिगार्डिंग बताने वाला हूँ। अब आपका ये क्या है कि हर कैंडिडेट्स को मिनिमम पाँच ऑप्शन होंगे एग्ज़ाम, एग्जामिनेशन सेंटर सिलेक्ट करने के लिए। आप आसपास के जो भी पाँच सेंटर है आप वहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। अंडमान निकोबार में जैसे पोर्ट ब्लेयर है तो आपके उसके पास का जो होगा उसमें सिलेक्ट करके टोटल पाँच आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे आसाम में बस पाँच ही है तो आसाम ये सब, आसाम वाले ये सब पूरा सिलेक्ट करेंगे। तो वैसे हर स्टेट का आपका डिपार्टमेंट दिया है, ये एग्जामिनेशन सेंटर है, एग्जामिनेशन सेंटर यहाँ पे एग्ज़ाम होंगे, आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो अभी स्कीम ऑफ एग्ज़ाम, एग्ज़ाम का पैटर्न वगैरह एग्ज़ाम के रिगार्डिंग मैं आपको बताता हूँ। जैसे टीयर वन में आपका दोनों का सेम रहेगा, security assistant, मोटर ट्रांसपोर्ट और एम टी एस वगैरह के लिए सबका पेपर सेम ही, सेम ही फॉर्मेट में रहने वाला है। तो आप देख सकते हो इसमें online exam, online exam of objective type M C Q divided into four parts, मतलब चार भाग में डिवाइड किया गया है। पहला का मतलब जनरल अवेयरनेस, इसमें आपका चालीस क्वेश्चन रहेगा, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में बीस क्वेश्चन रहेगा, न्यूमेरिकल ये आपका जो रीजनिंग वगैरह, रीजनिंग में आपका ट्वेंटी रहेगा और इंग्लिश लैंग्वेज में ट्वेंटी रहेगा। तो टोटल हुआ सौ मार्क्स और आपको टाइम मिलेगा एक घंटे का। अब टीयर टू दोनों का अलग-अलग तरीके से होगा, जैसे security assistant और एमटी में आपको ड्राइविंग का एग्ज़ाम होगा, आपको ड्राइविंग, मतलब आपको ड्राइविंग का प्रैक्टिस प्रैक्टिकल एग्ज़ाम देना पड़ेगा, नॉलेज होना पड़ेगा आपको। जैसे मैंने आपको पहले, पहले कहा था, मतलब जो माइनर डिटेक्ट, मतलब जो गलती है वो सबको आपको डिटेक्ट करना पड़ेगा। और इसका जो टीयर टू का कट ऑफ रहेगा आपका फोर्टी, फोर्टी परसेंट मार्क्स आपको कट ऑफ फोर्टी परसेंट मार्क्स, मतलब आपको इतना लाना ही पड़ेगा। और टीयर टू जो एम टी एस और जनरल के लिए है उसमें आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर इंग्लिश के, इंग्लिश लैंग्वेज के ऊपर पूरा क्वेश्चन पूछा जाएगा आपका, और ये क्वालिफाइंग इन नेचर होगा। और इसका मार्क्स आप देख सकते हो, फिफ्टी मार्क्स, फिफ्टी क्वेश्चंस और टाइम एक घंटा।
और एक इसमें इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि जो टीयर वन एग्ज़ाम होने के बाद वैकेंसी का दस गुना कैंडिडेट्स को बुलाएगा, बुलाया जाएगा टीयर टू एग्ज़ाम के लिए। तो ये भी अच्छा खबर ही है, दस गुना बुलाया जाएगा। अब आप देख सकते हो टीयर वन का आपका कट ऑफ मार्क्स जनरल के लिए है थर्टी फाइव, ओबीसी के लिए thirty four, S T S C के लिए थर्टी थ्री, ई डब्ल्यू एस के लिए थर्टी फाइव। security assistant और मोटर ट्रांसपोर्ट वाले हैं, उनका मेरिट लिस्ट निकलेगा दोनों एग्जाम का, मतलब टीयर वन और टीयर टू का एग्जाम कंबाइन करके एक फाइनल मेरिट लिस्ट निकलेगा। एम टी एस वाला जो जनरल, उन लोगों के लिए टीयर वन का एग्जाम मेन रहेगा और टीयर टू का तो मैंने जैसे आपको पहले ही कहा क्वालिफाइंग नेचर है, तो टीयर वन का मार्क्स ज़्यादा इसमें मैटर करने वाला है। तो इसमें one by four marks negative होंगे, मतलब चार भाग का एक भाग नेगेटिव होगा। ऐसा ये जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है मैं वो सब आपको बता रहा हूँ। अब इसमें देखिए एक चीज़, मान लीजिए किसी दो कैंडिडेट्स का नंबर सेम आता है, तो इन लोग मतलब ये कैसे आ, कौन से को सिलेक्शन करना है, तो इन लोगों ने एक आइडिया दिया है आपको। तो जो security assistant और मोटर ट्रांसपोर्ट है, मान लीजिए दो कैंडिडेट्स है और उनके मार्क्स सेम आए, तो वो क्या देखेंगे, मतलब किस बेसिस में दूसरे, मतलब कौन कौन सा व्यक्ति सिलेक्ट होगा, तो उसमें पहले चेक करेंगे ये लोग मार्क्स इन टीयर वन। तो दोनों में से ये मैंने security assistant और मोटर ट्रांसपोर्ट के लिए कहा, पहले देखेंगे टीयर वन का मार्क्स जिसका ज़्यादा है वो सिलेक्ट हो सकता है, फिर मान लीजिए उसमें भी सेम है, फिर टीयर टू का मार्क्स देखेंगे और उसके बाद डेट ऑफ बर्थ देखेंगे और अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर्स, मतलब आपका ये चार क्राइटेरिया में वो डिवाइड करेंगे और जिसका जो होता है उस रिगार्डिंग से वो सिलेक्शन मिल जाएगा। लेकिन एम टी एस और जनरल के लिए अलग है, पहले डेट ऑफ बर्थ देखा जाएगा, जो जिसका मतलब जो ज़्यादा ओल्डर, मतलब जो ज़्यादा बड़ा है उसका सिलेक्शन होगा, और अगर वो भी सेम है तो नाम को दिखा जाएगा अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर, जिसका नाम पहले आता है। मान लीजिए किसी का नाम आकाश है और दूसरे का नाम विकास है, तो आकाश का सिलेक्शन होगा, विकास का नहीं होगा। तो सेम इसमें भी लागू होता है वो, लेकिन इसमें टीयर वन और टीयर टू का मार्क्स भी दिखा जाएगा। जो जो इंपॉर्टेंट है वही बताने वाला हूँ, बाकी तो आप भी खुद भी डाउनलोड करके देख सकते हो। तो इसकी ओपनिंग डेट, जो रजिस्ट्रेशन ओपनिंग हुआ वो हुआ था चौदह तारीख, चौदह अक्टूबर को, और लास्ट डेट है थर्टीन नवंबर, मतलब ते-, तेरह नवंबर को, लेकिन आप पेमेंट सोलह नवंबर तक कर सकते हो। तो इसको apply कैसे करना है, देखिए यहाँ पे जो लिंक दिया है, ये आप जैसे मान लीजिए इधर क्लिक करते हैं, ये दोनों में से कोई भी लिंक में देखिए दो अलग वेबसाइट है, ये एन सी एस का वेबसाइट में जाके आप रजिस्टर करके अपना वो apply कर सकते हो। इधर दो वेबसाइट दिया, दो वेबसाइट में से किन्हीं दोनों में से कोई सा भी एक में आप अपना लॉगिन करके आप अपना apply कर सकते हो। इधर डिटेल्स भी आप देखिए कैसे क्या क्या आपको सबमिट करना है, क्या क्या अपलोड करना है, आप देख सकते हो। आपके लिए आपको पहले वैलिड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर होना पड़ेगा लॉगिन करने के लिए। फ़ोटो का आपका साइज़ दिया हुआ है, सिग्नेचर का सबका साइज़ दिया हुआ है, आप देखिए सारे डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करने का साइज़ दिया हुआ है, इन्हीं साइज़ में होना पड़ेगा अपलोड करते समय।
तो ये सब जो इम्पोर्टेंट है मैं आपको बता रहा हूँ। आप apply कैसे करोगे, पेमेंट कैसे करोगे, चालान से पेमेंट भी है, ऑनलाइन पेमेंट भी है, आपको जो मर्जी उसी में पेमेंट कीजिए। और कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन दिया है, फोटोग्राफ कैसा होना पड़ेगा वो भी पढ़ लीजिए। Seventy to eighty percent cover होना पड़ेगा। जैसे कोई बंदा चश्मा लगा रहा है, कोई कैप लगा रहा है, ये सब नहीं होगा। जो प्रॉपर आप जैसा पासपोर्ट साइज फ़ोटो होता है वैसा होना पड़ेगा आपको। तो सिग्नेचर का भी सेम वैसा ही पढ़ लीजिएगा जो लिखा है। और इसका पेमेंट का फ़ीस देखिए दो दो बेसिस में है, आपको दो पेमेंट करना पड़ेगा। पहले फिफ्टी रुपीज़ का पेमेंट होगा, फिर फोर फिफ्टी रुपीज़ का पेमेंट होगा। तो टोटल फाइव हंड्रेड रुपीज़ का पेमेंट है। लेकिन ये पेमेंट अलग बाकी डिपेंड करता है जनरल ओबीसी वगैरह सबके लिए। आप एक बार पढ़ लीजिएगा अपने से, अलग अलग है जैसे। तो ये है, ये जो आईबी के तरफ से वैकेंसी आई थी उसके रिगार्डिंग मैंने आपको अपडेट दिया। आप एक बार खुद से देख लीजिए और उसके बाद आप apply करके अपना प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। और नवंबर थर्टीन तक लास्ट डेट है, तो आप वो टाइम तक आप अपना apply करके, और लास्ट मोमेंट का इंतज़ार मत कीजिएगा दोस्तों, उससे काफ़ी पहले ही करके ख़त्म कर दीजिएगा, क्योंकि लास्ट मोमेंट में हर किसी डिपार्टमेंट का सर्वर थोड़ा सर्वर में लोड ज़्यादा होता है और सर्वर अच्छे से काम नहीं करता। तो इतना ही था, आप सबको मैंने जो इन्फॉर्मेशन देना था दे दिया, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। तो आप अपने हिसाब से देख के आप अपना प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए और फॉर्म फिलअप कर लीजिएगा। और कोई दिक्कत आता है, कोई वगैरह किसी प्रॉब्लम आता है तो आप कमेंट सेक्शन में आपका अपना दिक्कत बता सकते हो, हम उसको क्लियर कर देंगे। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए। अगर हमारे द्वारा दी गई जानकारी आप लोगों को पसंद आती है तो कृपया इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।